लिटर और milliliter का संबंध। आज हम सीखेंगे तरल पदार्थ को मापने की इकाई लिटर और milliliter में क्या संबंध है। हेलो, मैं हूँ श्रीमान। इस जंगल में आपका स्वागत है। जंगल में सभी सलाह और जानकारी के लिए मेरे पास आते हैं। आज मैं आपको तरल पदार्थ को मापने के लिए उपयोग होने वाली इकाई लिटर और milliliter के बारे में बताऊंगा। तुम सब हांफते हांफते कहां से आ रहे हो?
हम जंगल में खेल रहे थे, वहीं से दौड़ते हुए आ रहे हैं।
श्रीमान, हम सभी को बहुत प्यास लगी है। क्या आप हमें थोड़ा पानी देंगे?
हाँ बिल्कुल, तुम सबको पानी मिलेगा।
मैं एक ड्रम पानी पीऊंगा।
मुझे एक बाल्टी पानी चाहिए।
मैं एक बड़े पतीले में पानी पी सकता हूँ।
मेरे लिए एक कटोरी पानी।
हमें पानी पिलाने के लिए धन्यवाद श्रीमान। सच में बहुत प्यास लगी थी।
दोस्तों, उम्मीद है कि तुम सबकी प्यास बुझ गई होगी।
भालू, तुमने कितना किलो पानी पिया?
अरे अरे, तरल पदार्थ को किलो में नहीं मापा जाता।
तो फिर?
तरल पदार्थ को हम लिटर या milliliter में मापते हैं।
ये लिटर और milliliter क्या होता है?
लिटर और milliliter तरल चीजों को मापने में उपयोग होने वाली इकाई है। एक लिटर में हजार milliliter होते हैं।
हजार milliliter?
हाँ,
मैंने जरूर हजार milliliter पानी पिया है।
तुमने तो एक लिटर से ज्यादा पानी पिया है।
मैंने भी एक लिटर से ज्यादा पानी पिया है।
नहीं बिल्ली रानी, तुमने तो आधा लिटर से भी कम पानी पिया है। चलो मैं तुम्हें इसको थोड़ा विस्तार में समझाता हूं। ठीक से इन पात्र को देखो और दिए गए माप से इनके रिक्त स्थान भरो। बच्चों, वीडियो को रोककर आप भी उत्तर सोच सकते हैं।
पहले मैं बताऊँ?
बताओ।
ड्रम, क्योंकि वह सबसे बड़ा है तो उसमें 200 मिलीलीटर तरल पदार्थ आ सकता है।
अरे नहीं नहीं, अभी श्रीमान ने कहा था कि milliliter लिटर से छोटा होता है। हजार milliliter मिलकर एक लिटर बनता है, तो 200 milliliter तो एक लिटर से भी बहुत कम हुआ।
तो तुम्हारे हिसाब से सही उत्तर क्या होगा?
मेरे ख्याल से ड्रम की क्षमता 20 लिटर है।
शाबाश।
तो कटोरी की क्षमता 200 milliliter होगी।
बिल्कुल सही। लगता है अब तुमको समझ आ गया।
बाल्टी की क्षमता होगी पाँच लिटर।
और बर्तन की क्षमता दो लिटर।
और बर्तन की क्षमता दो लिटर।
बहुत अच्छे बच्चों।
श्रीमान, हमें कुछ और उदाहरण देखने हैं।
यह देखो, मेरे पास कोल्ड ड्रिंक की दो बोतलें हैं और यह एक लिटर और 100 milliliter की खाली बोतल हैं। अब तुम यह कोल्ड ड्रिंक इन खाली बोतलों में डाल के दिखाओ।
100 मिलीलीटर की बोतल में तो 500 मिलीलीटर नहीं डाल सकते।
हम्म, अब इस एक लिटर की खाली बोतल में डालकर तो देखो।
अरे, यह तो पूरा भर गया।
हाँ, तो इससे हमने क्या सीखा?
500 milliliter की दो बोतलों से एक लिटर बनता है।
एकदम सही। मतलब दो 500 milliliter जोड़ने से एक लिटर बनता है। 500 milliliter को हम आधा लिटर भी कहते हैं।
श्रीमान, क्या आप कुछ और उदाहरण दे सकते हैं?
अच्छा, मैं तुम सबको एक कहानी सुनाता हूँ। पिंकी और भोलू अपने माता-पिता के साथ गाँव में रहते हैं। स्कूल से लौटने पर पिंकी और भोलू को बहुत प्यास लगी थी।
मम्मी, मुझे बहुत प्यास लग रही है।
मैं सबके लिए नींबू पानी बनाती हूँ।
हम भी नींबू पानी बनाने में आपकी मदद करते हैं।
मम्मी भोलू और पिंकी की मदद से एक लिटर नींबू पानी बनाती है और चार गिलास में भर देती है।
अब यह बताओ कि अगर मैंने एक लिटर नींबू पानी को चार बराबर हिस्सों में बांटा तो सबको कितनी मात्रा में नींबू पानी मिलेगा?
हम्म चार सौ milliliter.
यह तो सही नहीं है। तुम बताओ भोलू,
हम्म मुझे पता नहीं, आप समझा दो।
एक लिटर में कितने milliliter होते हैं?
हजार milliliter.
एकदम सही। अगर मैं इन दो गिलासों को भर देती हूँ तो जग में कितना नींबू पानी रह गया?
आधा जग अब भी भरा है।
एक लिटर का आधा कितना होता है?
बच्चों, वीडियो को रोककर आप भी उत्तर सोच सकते हैं।
पाँच सौ milliliter.
इसका मतलब दो गिलासों में भी 500 milliliter नींबू पानी है।
हाँ माँ,
क्या तुम बता सकते हो कि एक गिलास में कितना नींबू पानी है?
500 milliliter का आधा।
बहुत अच्छे। और वह कितना हुआ?
बच्चों, वीडियो को रोककर आप भी उत्तर सोच सकते हैं।
500 को दो से विभाजित करना होगा, 250।
बहुत अच्छे भोलू।
पापा, हम सभी को ढाई सौ milliliter नींबू पानी पीने को मिला है।
तभी पिंकी के दो दोस्त आते हैं।
हमें अपने दोस्तों को भी नींबू पानी देना चाहिए। क्यों ना हम अपने अपने हिस्से का नींबू पानी दोस्तों के साथ बांटें?
हाँ, यह अच्छा होगा।
फिर हम सबको कितना नींबू पानी पीने को मिलेगा?
देखो, कुल मिलाकर हमारे पास दो गिलास नींबू पानी है। जैसा मम्मी ने समझाया, इसका मतलब हमारे पास 500 milliliter नींबू पानी है।
तुम्हारा मतलब आधा लिटर?
हाँ, चलो हम 500 milliliter को चार से विभाजित करते हैं।
बच्चों, वीडियो को रोककर आप भी उत्तर सोच सकते हैं।
देखो, हम सबके पास 125 milliliter नींबू पानी आएगा।
अरे वाह पिंकी, तुमने तो इसे झट से हल कर लिया।
आज हमने तरल पदार्थ को मापने के लिए उपयोग होने वाली इकाई लिटर और milliliter के बारे में जाना।